Hello friends, welcome back to my channel. Friends, आज मैं आपके लिए बहुत ही प्यारा सा Multi Colour में डिज़ाइन लेके आई हूँ। तो चलिए फ्रेंड्स देखते हैं इसे कैसे बनाते हैं। तो चलिए फ्रेंड्स, डिज़ाइन बनाने से पहले हम फंदे की कैलकुलेशन कर लेते हैं कि हमें कितने फंदे चाहिए। इस डिज़ाइन को बनाने के लिए हमें एट के multiple plus five plus two करके फंदे लेने होंगे। यहाँ पे मैंने ट्वेंटी थ्री फंदे लिए हुए हैं। ये छः लाइनों का डिज़ाइन है, बारह लाइनों में बन के कंप्लीट होगा। यहाँ सबसे पहले मैंने डिज़ाइन के फर्स्ट और सेकंड रो बना के कंप्लीट कर ली है। सीधी तरफ से पूरी रो मैंने सीधी बुनी है और बैक साइड की पूरी रो मैंने उल्टी बुन ली है। अब ये हमारे डिज़ाइन की थर्ड रो है। यहाँ पे हम कलर चेंज करेंगे। फ्रेंड्स, यहाँ पे मैंने सेकंड कलर को अटैच कर दिया है। डिज़ाइन की थर्ड रो है, बहुत ध्यान से देखिएगा। एच के फंदे को हम पहले सीधा बुन लेंगे। अब यहाँ से आठ फंदों में हमने डिज़ाइन बनाना है, ध्यान से देखिएगा। इन आठ फंदों को बहुत ध्यान से देखिएगा क्योंकि यही आठ फंदे पूरी रो में हमने दोहराने हैं। पांच फंदे हम सीधे बुनेंगे। एक, दो, तीन, चार, पाँच। पांच फंदे हमने सीधे बुन लिए हैं। अब एक फंदा हम स्लिप करेंगे और एक फंदे को हम सीधा बुनेंगे। फिर से एक फंदा हम स्लिप करेंगे। एच के फंदे को छोड़ करके यही आठ फंदे हमने पूरी रो में दोहराने हैं। फिर से रिपीट कर रहे हैं हम डिज़ाइन को। पांच फंदे हम सीधे बुनेंगे। एक, दो, तीन, चार, पाँच। एक फंदा हम स्लिप करेंगे, एक फंदे को हम सीधा बुनेंगे, एक फंदा हम स्लिप करेंगे। तो फ्रेंड्स, यहाँ पे हमने एक बार और डिज़ाइन को रिपीट कर लिया है और फिर से हम पांच फंदे सीधे बुनेंगे। दो, तीन, चार, पाँच और एच के फंदे को हम सीधा बुन लेंगे। इस तरह से डिज़ाइन की थर्ड रो बन के हमारी कंप्लीट हो गई है। फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं कि स्टार्टिंग में भी छः फंदे हमारे रेड से हैं और लास्ट में भी छः फंदे हमारे रेड से सीधे बुने हैं। अब आते हैं बैक साइड में डिज़ाइन की फोर्थ रो। पहले फंदे को हम उल्टे फंदे की तरह से उतार लेंगे, धागे को पीछे करेंगे और पांच फंदे हम सीधे बुनेंगे। एक, दो, तीन, चार, पाँच। धागे को अपनी तरफ करेंगे, एक फंदा हम स्लिप कर लेंगे, धागे को पीछे करेंगे, एक फंदा हम सीधा बुनेंगे, धागे को अपनी तरफ करेंगे और एक फंदा हम स्लिप कर लेंगे, धागे को पीछे करेंगे। फ्रेंड्स, धागे को आगे पीछे करना हमने नहीं भूलना है।
पाँच फंदे हम सीधे बुनेंगे। दो, तीन, चार, पाँच। धागे को अपनी तरफ़ करेंगे, एक फंदा स्लिप कर लेंगे। धागे को पीछे करेंगे, एक फंदा हम सीधा बुनेंगे। धागे को अपनी तरफ़ करेंगे, एक फंदा हम स्लिप करेंगे। धागे को पीछे करके पाँच फंदे हम सीधे बुनेंगे। दो, तीन, चार, पाँच। धागे को अपनी तरफ़ करके एच के फंदे को हम उल्टा बुन लेंगे क्योंकि ये हमारी उल्टी साइड है। इस तरह से डिज़ाइन की फोर्थ रो बन के हमारी कंप्लीट हो गई है। अब आते हैं सीधी साइड में डिज़ाइन की फिफ्थ रो। पहले फंदे को हम स्लिप कर लेंगे और पाँच फंदे हम सीधे बुनेंगे। सेम थर्ड रो की तरह हमने रिपीट करना है। पाँच फंदे हमने सीधे बुन लिए हैं, एक फंदा हम स्लिप करेंगे, एक फंदे को हम सीधा बुनेंगे। एक फंदा हम स्लिप करेंगे, फिर से पाँच फंदे हम सीधे बुनेंगे। एक फंदा हम स्लिप करेंगे, एक फंदे को हम सीधा बुनेंगे। फिर से एक फंदा हम स्लिप करेंगे और पाँच फंदे हम सीधे बुन लेंगे और एच के फंदे को भी हम सीधा बुन लेंगे। इस तरह से डिज़ाइन की फिफ्थ रो बन के हमारी कंप्लीट हो गई है। अब आते हैं बैक साइड में डिज़ाइन की सिक्स रो। पहले फंदे को हम पर्लवाइज स्लिप कर लेंगे, धागे को पीछे करेंगे और पाँच फंदे हम सीधे बुनेंगे। पाँच। धागे को अपनी तरफ़ करेंगे, एक फंदा हम स्लिप कर लेंगे। धागे को पीछे करेंगे, एक फंदा हम सीधा बुनेंगे। धागे को अपनी तरफ़ करेंगे और एक फंदा हम स्लिप करेंगे। धागे को पीछे करेंगे और पाँच फंदे हम सीधे बुनेंगे। दो, तीन, चार, पाँच। धागे को अपनी तरफ़ करेंगे, एक फंदा हम स्लिप करेंगे, धागे को पीछे करेंगे, एक फंदा हम सीधा बुनेंगे। धागे को अपनी तरफ़ करेंगे, एक फंदा हम स्लिप करेंगे, धागे को पीछे करके पाँच फंदे हम सीधे बुन लेंगे। तीन, चार, पाँच। धागे को अपनी तरफ़ करके एच के फंदे को हम उल्टा बुन लेंगे। इस तरह से डिज़ाइन की सिक्स रो बन के हमारी कंप्लीट हो गई है। और फ्रेंड्स, आगे हमने फिर से इसी डिज़ाइन को रिपीट करना है, लेकिन स्टार्टिंग में थोड़ा चेंज होगा। फिर से हम स्टार्ट कर रहे हैं डिज़ाइन को। सबसे पहले हमने बेस कलर से दो लाइनें सीधी और उल्टी बुननी है, जो मैंने पहले यहाँ पे बुनी हुई थी। अब ये फिर से रिपीट हो रहा है डिज़ाइन। डिज़ाइन की सेवन्थ रो। पूरी रो को हमने सीधा सीधा बुनना है।
इस तरह सेवन्थ रो बन के हमारी कंप्लीट हो गई है, जो कि पूरी हमने सीधी सीधी बुनी थी। अब आते हैं बैक साइड में डिज़ाइन की एट्थ रो। डिज़ाइन की एट्थ रो को पूरा हमने उल्टा बुन के कंप्लीट करना है। यहाँ पे मैंने एट्थ रो को उल्टा बुन के कंप्लीट कर लिया है। अब आते हैं सीधी साइड में डिज़ाइन की नाइन्थ रो। अब फ्रेंड्स यहाँ पे हमने फिर से कलर चेंज करना है। यहाँ पे हम Multi Colour में डिज़ाइन बना रहे हैं तो हमने यहाँ पे दूसरा कलर लगाना है। अगर आप दो रंग में बना रहे हैं तो आप फिर से रेड कलर को कंटिन्यू कर सकते हैं, लेकिन यहाँ पे हम Multi Colour में बना रहे हैं तो यहाँ पे मैं दूसरा कलर लगाऊंगी। फ्रेंड्स यहाँ पे मैंने ग्रीन कलर को लगा लिया है। अब स्टार्टिंग बहुत ध्यान से देखिएगा, क्योंकि स्टार्टिंग सही हो जाएगी तो पूरा डिज़ाइन हमारा सही हो जाएगा। अब ध्यान से देखिएगा, सबसे पहले हमने थर्ड रो में क्या किया था, ये एक फंदा स्लिप किया था, पांच फंदे हमने सीधे बुने थे। अब हमने क्या करना है, दो फंदे हम सीधे बुनेंगे, एक फंदा हम स्लिप करेंगे, एक फंदा हम सीधा बुनेंगे, एक फंदे को स्लिप करेंगे। अब स्टार्टिंग में ध्यान से देखिएगा, अब हम पहले फंदे को हम एच के फंदे को हम सीधा बुन लेंगे और एक फंदा हम सीधा बुनेंगे। दो फंदे हमारे सीधे हो गए हैं। अब हमने ये एक फंदा स्लिप करना है और एक फंदे को हमने सीधा बुनना है, एक फंदा हम स्लिप करेंगे। यहाँ फिर से आठ फंदों का हमारा रिपीट पैटर्न शुरू हो रहा है। ध्यान से देखिएगा फ्रेंड्स, पांच फंदे हम सीधे बुनेंगे। फ्रेंड्स आगे इस चीज़ का ध्यान रखिएगा, जब हम पांच फंदे सीधे बुनेंगे तो ये तीन फंदे हमारे बीच में आने चाहिए, एक दो तीन, तीन फंदे हमारे बीच में आने चाहिए। किनारे पे हमारा एक फंदा होगा, इधर किनारे पे एक फंदा होगा। इस चीज़ का ध्यान रखेंगे तो डिज़ाइन हमारा बिल्कुल भी गलत नहीं होगा। और फिर से पांच फंदे हम सीधे बुनेंगे, एक दो तीन चार पाँच। फिर से एक फंदा स्लिप करेंगे और एक फंदे को हम सीधा बुनेंगे और एक फंदे को हम स्लिप करेंगे। यहाँ तक एक डिज़ाइन हमारा बन गया है। अब फिर से हम रिपीट कर रहे हैं, पांच फंदे हम सीधे बुनेंगे, दो तीन चार पाँच। एक फंदा हम स्लिप करेंगे और एक फंदे को हम सीधा बुनेंगे, एक फंदा हम स्लिप करेंगे, लास्ट में दो फंदे हम सीधे बुन लेंगे। तो फ्रेंड्स आप देख सकते हैं कि किनारे पे हमने दो फंदे हमारे ग्रीन कलर से हैं, लास्ट में भी दो फंदे हमारे ग्रीन कलर से हैं। इस तरह से डिज़ाइन की नाइन्थ रो बन के हमारी कंप्लीट हो गई है। अब आते हैं बैक साइड में डिज़ाइन की टेंथ रो। पहले फंदे को हम उल्टे फंदे एक तरह उतार लेंगे, धागे को पीछे करेंगे और जो फंदे हमने बुने हैं उनको हम सीधा बुनेंगे और जो स्लिप किए थे फंदे उसको हम स्लिप कर लेंगे। धागे को अपनी तरफ करेंगे, एक फंदा स्लिप करेंगे, धागे को पीछे करेंगे और पांच फंदे हम सीधे बुनेंगे। दो तीन, चार, पाँच। धागे को अपनी तरफ़ करके एक फंदा स्लिप करेंगे, धागे को पीछे करेंगे, एक फंदा हम सीधा बुनेंगे, धागे को अपनी तरफ़ करेंगे, एक फंदा हम स्लिप करेंगे, धागे को पीछे करके पाँच फंदे हम सीधे बुनेंगे। तीन, चार, पाँच। धागे को अपनी तरफ़ करके एक फंदा स्लिप कर लेंगे, धागे को पीछे करेंगे, एक फंदा हम सीधा बुनेंगे। धागे को अपनी तरफ़ करके एक फंदा हम स्लिप करेंगे, धागे को पीछे करके फंदा सीधा बुनेंगे, धागे को अपनी तरफ़ करके एच के फंदे को हम उल्टा बुन लेंगे। अब आते हैं सीधी साइड में। में डिजाइन की ग्यारहवीं रो है, पहले एच के फंदे को हम सीधा बुन लेंगे। सेम नाइन्थ रो की तरह रिपीट कर रहे हैं। एक फंदा स्लिप करेंगे, एक फंदे को हम सीधा बुनेंगे, एक फंदा हम स्लिप करेंगे और बीच में पांच फंदे हम सीधे बुन लेंगे। जैसे हमने नाइन्थ रो में बनाया था सेम उसी को रिपीट कर रहे हैं हम। एक फंदा स्लिप करेंगे, एक फंदे को हम सीधा बुनेंगे, एक फंदा स्लिप करेंगे, फिर से पांच फंदे हम सीधे बुनेंगे। दो, तीन, चार, पाँच। एक फंदा स्लिप करेंगे, एक फंदे को हम सीधा बुनेंगे, एक फंदा हम स्लिप कर लेंगे, लास्ट में दो फंदे हम सीधे बुन लेंगे। फ्रेंड्स, इस तरह से डिजाइन के इलेवेंथ रो बन के कंप्लीट हो गई है। अब आते हैं बैक साइड में डिजाइन की ट्वेल्थ रो। पहले फंदे को पर्ल वाइज स्लिप कर लेंगे, धागे को पीछे करेंगे, एक फंदा हम सीधा बुनेंगे, धागे को अपनी तरफ करेंगे, एक फंदा हम स्लिप करेंगे, धागे को पीछे करेंगे, एक फंदा हम सीधा बुनेंगे, धागे को अपनी तरफ करेंगे, एक फंदा हम स्लिप करेंगे, धागे को पीछे करके पांच फंदे हम सीधे बुनेंगे। तीन, चार, पाँच। धागे को अपनी तरफ करेंगे, एक फंदा हम स्लिप कर लेंगे, धागे को पीछे करेंगे, एक फंदा हम सीधा बुनेंगे, धागे को अपनी तरफ करके एक फंदा स्लिप कर लेंगे, धागे को पीछे करके पांच फंदे हम सीधे बुनेंगे। तीन, चार, पाँच। धागे को अपनी तरफ करेंगे, एक फंदा हम स्लिप कर लेंगे, धागे को पीछे करेंगे, एक फंदा हम सीधा बुनेंगे, धागे को अपनी तरफ करेंगे, एक फंदा हम स्लिप कर लेंगे, धागे को पीछे करेंगे, एक फंदा हम सीधा बुनेंगे, धागे को अपनी तरफ करके लास्ट के फंदे को हम उल्टा बुन लेंगे। इस तरह से डिजाइन की ट्वेल्थ रो बन के हमारी कंप्लीट हो गई है। फ्रेंड्स, इसी के साथ डिजाइन भी बन के हमारा ओवर हो गया है। फ्रेंड्स, आगे आपने इन्हीं बारह लाइनों को बार बार रिपीट करते हुए जाना है। फ्रेंड्स, जब आप इन बारह लाइनों को बार बार रिपीट करते हुए जाएंगे तो डिज़ाइन बनके कुछ इस तरह से नज़र आएगा। बहुत ही प्यारा, बहुत ही सुंदर डिज़ाइन है। ये हमारी फ्रंट साइड है और ये हमारी बैक साइड है। तो फ्रेंड्स, आप भी अपने मन चाहे कलर लेकर के इस डिज़ाइन को बना सकते हैं। बहुत ही प्यारा, बहुत ही सुंदर डिज़ाइन है। स्पेशली बच्चों के स्वेटर में डालेंगे तो बहुत ही सुंदर बन के नजर आएगा। तो फ्रेंड्स, उम्मीद करती हूँ आज का वीडियो आपको पसंद आएगा। यदि पसंद आता तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक और शेयर करें। मिलती हूँ अगली वीडियो में। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।